हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब देखिए आज मैं आपको ये मल्टी कलर से थम सोक्स बनानी सिखाऊंगी फ्रेंड्स बहुत ये आसान तरीके से सिखाऊंगी सबसे आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी बिगनर्स भी इसको आसानी से बना सकते हैं तो देखिए, यह मेरी इतनी पतली उन है, और फ्रेंट्स, इसके लिए मैंने 10 नंबर नीडल का यूज किया है, क्योंकि यह पतली उन है, अगर आपकी मोटी हो, तो आप मोटी नीडल उसमें यूज किज़, ले लीजिए, ये देखिए, इसमें, फ्रेंट्स, मैंने सिंपल 50 फंदे डाले हैं, मोटी उन है तो आप 45 फंदे डाल लीजिए, ये मैंने इसमें 50 फंदे डाले हैं, ये 5 और 6 नंबर पैर में आसानी से आ जाएगी, देखिए बिलकुल सिंपल धागे से फंदे मैंने इसमें डाले सिंगल, कोई रो अभी मैंने इसमें नहीं उतारी है, तो दोनों तरफ हम एक छोटा सा बॉर्डर बनाएंगे, देखिए, तीन और चार, ये आपने हर बार ऐसे ही बनाना है, धागा पीछे करेंगे, और ये बाके के फंदे हम सिधे बनातेंगे, ये देखिए, पूरी रो, पूरी रो हम इसकी बना लेते हैं, ये देखिए, एंड में आ गए, लास्ट के चार फंदे फिर हम उल्टे बनाएंगे, सीधी साइड से दोनों फंदे हम ने ये उल्टे बनाने, किनारे वाले को फ्रेंड से, आप धागा पीछे करके, इसको हम सिधा बनाएंगे, अब देखिए, उल्टी साइड है, इसको हम पूरी रो को उल्टी उल्टी बनाके कम्पलीट करेंगे, सुरी मैं इसको ठीक कर लेती हूँ, ये मेरा धागा फंदा निकल गया, ये देखिए, उल्टी रो है, उल्टी रो को हम बनाके, ये आपने हर बार उल्टी उल्टी बनाके इसको कम्पलीट करना है, यह देखिए धागा अपने तरफ करके इसको हम ऐसे उल्टा उल्टा बनाके कम्पलीट करेंगे यह देखिए सेकेंड रोपूरी हमने बनाके कम्पलीट करके लास्ट वाला धागा आप ऐसे धागा पीछे करके इसको आप सिधा बनाएए ये friends हमारे दोनों साइड ये pair के उपर किनारे आएंगे तो बहुत ये अच्छी finishing आएगी इसकी अब देखिए ये देखिए एक बार हमारी friends दो रो उतारने के बाद हमारी ये line बनती है ऐसे आप इसको हर बार सीधी साइड से 4 फंदे उल्टे बनाएए दोनों साइड 4 चार फंदे अगर आपको चोड़ा बोडर बनाना है तो आप 6 फंदे या 5 फंदे भी ऐसे उल्टे बना सकते हो ये देखिए फिर धागा पीछे करके इसको आप ऐसे सीधा बनाएए लास्ट में फ्रेंड्स फिर इस साइड आप ये चार फंदे उल्टे बना लीजिए तो फ्रेंड्स मैं ये ये वाली मैं 26 रो बनाऊंगी ये लाइन जो है हमारी मैं ये 26 लाइन बनाऊंगी उसके बाद मैं आपको उपर का पंजा और थम की घटाई करनी मैं आपको बताऊंगी तो मैं इसको कम्प्लीट कर लेती हूँ ये देखिए मैंने इसको कम्प्लीट कर लिया है इस तरह से फ्रेंड्स ये इतना चोड़ा इसकी चोड़ाई है ये इसकी लंबाई मैंने रखी है आप अपने पैर के अकोर्डिंग पिछे से एड़ के पास से आप और आगे अंगुठा जहां से स्टार्ट होता वहां तक आप इसको अपने पैर के अकॉर्णिंग नाप लीजिए आगे हम अंगुठा आप इसमें अंगुठे की गटाई करेंगे तो देखिए एक पैर में तो फ्रेंट्स हमने अंगुठा इस साइड बनाना है और पंजा इस हम उल्टे उल्टे नहीं बनाएंगे अब हम सीधा सीधा बनाएंगे तो फ्रेंट्स मैं बीस फंदे आंगुठे के लिए इसमें अलग से करूंगे देखिए दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननिस और ये बीस बीस फंदे फ्रेंट्स हमारे हो गए और मैं यहीं से वापस मुड़ जाओगे पहले हम अपना अंगुठा इसमें बनाएंगे तो देखिए अंगुठे की फ्रेंट्स जितनी आपकी लंबाई हो आप उतनी इसमें उल्टी सी दिरो बना लीजिए क्योंकि अगर ये छोटा बन गया तो आगे से हमारी सौक से जल्दी फट जाती है अंगुठा निकल जाता हागे तो थोड़ा सा आप इसको अपने मेजरमेंट करके अपने पैर के अकोडिंग बना लीजिए सीधा उल्टा बनाना है ये देखे किनारे का आप ऐसे सीधा बनाएगी देखे फ्रेंट्स ये सीधा बनाने से ऐसी आपकी लुक आएगी तो मैं इसको कंप्लेट कर लेती हूँ उपर फिर मैं बताऊंगी कि ये फंदे हमें कैसे इसको गोलाई देनी है और कैसे हम इसको बंद करेंगे तो मैं ये friends ये 20 फंदे इस सैड के बना लेती हूँ उसके बाद मैं आपको उपर का बताऊँगे देखिए उपर मैंने ये 20 रो बनाई है जो मेरे फंदे थे मैंने थम के लिए थे 20 रो बना ले उसके बाद friends जतनी आपकी लंबाई हो आप अपने अंगुठे से आप ऐसे नाप लेजिए इतना बनाने के पाद देखिए जितने भी आपके फंदे हो फ्रेंड्स इस रो में हमने दो फंदे का एक बनाना है हाफ हम अपने फंदे बना लेंगे दो का एक किया फिर से दो का एक किया फिर से दो का एक किया यह जितने भी आपके फ्रेंड्स फंदे हो सारे ही फंदे आप ऐसे दो का एक दो का एक कर लीजिए या सिदी साइड से कर लीजिए या उल्टी साइड से कर लीजिए यह देखिए फंदे फ्रेंड्स हमारे हाफ हो गए अब हमें क्या करना है यह देखिए इसी दागे को काटके मैंने इतना रखा हुआ है और सुई में मैंने दागा ले लिया सुई में हम सारे फंदे अपने ऐसे केक करके डाल लेंगे कोई फंदा फ्रेंड्स छोटना ने चाहिए जितने भी आपके पास फंदे हैं सारे फंदे आप ऐसे सुई में डाल लेजिए यह देखिए इससे क्या होगा हमारे अंगुठे की बहुत यह अच्छी गोल आएगी यह देखिए ऐसे यह बिलकुल गोल हो जाएगा और हम इसको एक बार और पका कर देंगे तो एक बार और सुई को आप इस साइड से ऐसे निकाल दीजिए यह देखिए यह हमने पका कर लिया सिलाई हम इसकी बाद में करेंगे इनको हम यहाँ पे ऐसे पका कर देंगे इसकी सिलाई फिर हम यहां से बाद में करेंगे यह देखिए फ्रेंड्स बहुत सुन्दर हमारी शेप बन गई है अब हम क्या करेंगे आप हम इस साइड से पंजे की हम छटाई करेंगे तो फ्रेंड्स यह तीस फंदे हैं हमारे पास तो देखिए इनको हम धागा मैंने यहाँ पे इसमें लगा लिया है देखिए च्यार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारा बारा तेरा और चोदा चोदा फंदे हमने इस साइड ले लिये देखिए फ्रेंड्स एक दो तीन चार पांच छे साथ चोदा फंदे इस साइड हैं यह दो फंदे बीच में बचे हुए हैं इस रो में हम दो फंदे का एक कर लेंगे कि हमारे बीच सेंटर का एक फंदा हमने बनाना है तो यह हमने दो का एक कर दिया बाक्य के फंदे हम सीधे बना लेंगे अगली बार से फ्रेंड हम दो नो साइड से एक एक फंदा घटाएंगे अगर आपके पास एक फंदा एकस्ट्रा है मान लिजीए जैसे आपके पास 31 होते तो दो नो साइड 15 पंदा रख्के और एक फंदे से आप naszego साइड से फंदे आप गटा देते यह देखिए यह हम सिधे-सिधे बना देंगे उल्टी साइड हम सारी उल्टी बनाएंगे उल्टी साइड से बनाके और मैं यहां तक फ्रेंड्स आ जाती है फिर हम देखेंगे मैं बताऊंगे गटाएंगे हम कैसे तो मैं यह रो उतार के और सिधी साइड से यहां तक इसको बना लेती हूँ यह देखिए फ्रेंट्स यह हमने दो काई किया था यह बीच में है और एक इस साइड से लेना है हमने और एक इस साइड से लेना है तो देखे कैसे लेंगे इस फंदे को हम उपर लेंगे यह देखे इस साइड का फंदा हमने इसमें ले लिया इसको हम इसमें डाल देंगे और यह यहाँ पे तीन काईफ हम बना देंगे हर बार हमने ऐसे ही करना है एक इस साइड से लेना है और एक इस साइड से लेना है बीच वाले को उपर डालके एक बार में आपको और बताऊंगे फिर में इसको कम्पलीट करके आपको दिखाऊंगे यह देखे यह उल्टी रो उतार लेती हूं सी दिरो में मैं यहां तक इसको बना लेती हूँ friends फिर आपको एक बार और दिखाऊंगे यह देखिए मैं यहां तक बनाते मनाते आ गई हूँ एक बारा फिर देख लीजिए यह हम इसमें डाल लेंगे और इसको हम उपर लेंगे पर ऐसे आपने इसके उपर डालना है यह देखिए और हम इसका तीन फंदों का एक बनातेंगे तो फ्रेंड्स आप ऐसे ही बनातेजी जितना भी आपका पंजा है आप पंजे से इसको नाप लीजिए इतना ही हमारा बनेगा जितना हमने यह अंगूठा बनाया है तो मैं इसको कम्प्लिट कर लेती हूँ उपर फिर मैं आपको बताऊंगी कि उपर से हमें कैसे बनाना है देखिए यह हमने यह अपना पंजा बना लिया है देखिए फ्रेंड्स इसकी इस तरह से इसकी शेप आई है यह आप देख सकते हो यह हमारा अंगूठा है तो इतना ही लंबा हमने इसको बना लिया है आप अपने पैर का मेजरेमेंट कर लीजिए तो देखिए अब हम क्या करेंगे 15 फंदे हैं फ्रेंट्स मेरे यहां पर एक दो तेन चार पांच छे साथ साथ फंदे फ्रेंट्स मैंने ले लिए अब हम इनको ऐसे कर लेंगे यह देखिए एक निडल और लेंगे इस साइड है मेरे तीन और तीन च्छै साथ और आठ इस साइड मेरे साथ फंदे हैं एक फंदे को और हम इसमें बना लेंगे और इसको इस निडल में हम ले लेंगे अब हमारे फंदे बिलकुल इक्वल हैं दोनों साइड तो देखिए फ्रेंट्स एक हम इस साइड से लेंगे और एक हम इस साइड से लेंगे और दो फंदे का हम एक फंदा बना देंगे पिछे वाले फंदे को इसके उपर से ऐसे उतार देंगे यह हम अपने फंदे बंद कर रहे हैं यह देखिए दोनों साइड से बना के और पिछे वाले से पिछे वाले को इसके उपर से उतार देंगे इसमें से निडल डाली और इसमें से डाली दो फंदों का एक बना देंगे, इनको उतार देंगे, पिछे वाले फंदे को उपर से उतार देंगे, फिर से देखिए, जितने भी आपके फंदे ओं, फ्रेंड्स, सारे फंदे आप ऐसे बंद कर लिजिए, निडल से ही, हमने सारे फंदे अपने बंद कर लिए, यह देखिए, लास्ट वाले को हम ऐसे करतेंगे, इस में से फ्रेंड्स हम धगा निकाल के इसको पक्का करतेंगे, यह देखिए, यह हमारे फंदे, यहां से उपर से सिल गई है, और यह हमारी इसकी शेप आई है, देखिए फ्रेंड्स, यह हमारा उपर का हिस्सा आएगा, यह हमने जो बोर्डर बनाया था वो आएगा, अब हम इसकी सिलाई करेंगे, तो थोड़ा सा मैं आपको बता दो, इसकी सिलाई हम कैसे करेंगे ऐसे नाप लीजिए फ्रेंड साथ यह जो हमारा बोडर है यह हमारा इसके यहां पे पिछे ही रहेगा कि यहां से आप इसको नाप लीजिए और यह जो बिल्कुल किनारी है यहां से हम इसके अवे सिलाई करेंगे उपर के फंदे हमने पक्के कर रखे हैं जो भी आपका फ्रेंड तरीका सिलने का आप ऐसे ही इसको सिल लिए एक बार इस साइड से ले लीजिए चेन में से और एक बार इस साइड से आप ऐसे भी इसकी सिलाई कर सकते हो और आप दोनों साइड से ऐसे भी इसक कर सकते हो और एक तरीक का यह है जैसे हम कपड़ा सीलते हैं ऐसे भी आप इसकी सिलाई कर सकते हैं एक बार हमने निड़र डाली नई सोरी सोई डाली और फिर से वापस बीच में से एक बार और निकाल के फिर थोड़ा सा आगे लेके आएंगे फिर इसके पिछे जाएंगे बीच में से डाल लेंगे यह ऐसा हमारा बिल्कुल कपड़े की तरह सील के आएगा और हलके आद से सीलना फ्रेंड्स आपने इसको खींचना नहीं है इससे हमारी किनारी भी यह चुबेगी नहीं बाकि आप इसको जो भी आपका तरीका हो आप उसी से इसको सील लीजे वैसे ही यह देखिए है उठा हमारा से लिए यहां पर थोड़ा सा इसको आप ऐसे पक्का कर देजिए अब फ्रेंड्स हम इस साइड जाएंगे या तो आप सुई में धागा पि रोके यह वाला उपर से आप निचे आजएए और यह बिल्कुल आप बौडर हमारा इसके बिल्कुल सीध में आना चाहिए फ्रेंड्स बिल्कुल यह क्योंकि यह हमारे पैर के उपर आएगा तो बिल्कुल ऐसे हमारी यह लाइन से लाइन यहाँ पे ऐसे मिलने चाहिए तो हम पहले इसी को सील लेते हैं यह देखिए यह अगर एक भी उपर निचे हो गई तो हमारी लुक खराब हो जाएगे क्योंकि बिल्कुल फरंट पे आएगा यह देखिए पहले आप इसको यहाँ पे पक्का कर लीजिए अब हम इसको उपर की तरफ बढ़ेंगे ना ज्यादा हलके हाथ से सीलनी फ्रेंट्स ना ज्यादा टाइट हाथ से आपको सीलनी है टाइट सील दोगे तो आपके पैर में चुबेगे बिल्कुल यह जो आपकी है किनारी की यह जो चेंज सी बनी हुई है अब में बिल्कुल यहीं से आपने सीलना है इसको इसकी भी फ्रेंट्स हम यहाँ पे नोट लगा के इसको भी हम पका कर देंगे डबल नोट लगा दी मैंने बाद में हम इसकी फिनिशिंग कर लेंगे तो देखिए मैं एक बार आपको इसको सीधा करके दिखा दूँ फिर हम इसकी उपर की सिलाई करेंगे यह देखिए फ्रेंट्स बहुती सुंदर हमारी लुकाई है यह देखिए अब हम इसको फ्रेंट्स इतना यहां से सिलाई करेंगे यहां से लेके यही से फ्रेंट्स हमारी सोक से टाइट और लूज होगी अगर आपको लूज लगे तो आप इस लाइन को थोड़ा सा आप उपर तक यहां तक से लीजिए और अगर आपको उपर से टाइट लगे तो आप यहां से थोड़ा सा आप खोल दीजिए तो यह यह बैक साइड है हम इसको ऐसे अब इसको मैं कम्प्लीट करके दिखाऊंगे फ्रेंड्स वीडियो नहीं तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा आप अपने पैर के अकोर्डिंग इसको सील लीजिए यह आप मैं यहां से सीलना शुरू करूँगी किनारे से बिलकुल किनारे मिला के फ्रेंड्स से यह बिलकुल आप ऐसे किनारे से किनारे मिला के आप इसकी ऐसे सिलाई करिएगा और थोड़ी सी यह देखिए मेरी यह है एक दो तीन च्यार पांच छे साथ मैं इतनी ही फ्रेंड्स इसकी सिलाई करूंगे यह आप देख लीजिए और आप एक बार अपने पैर में डाल के देख लीजिए अगर आपको यह मैं दुबारा इसलिए रिपीट करूँ क्योंकि यहीं से हमारी यह लूज और टाइट होगी अगर आपको लूज लगे तो आप थोड़ इसी और सील दीजिए और अगर आपको टाइट लगे तो थोड़ा सा आप इसको यहां तक सील दीजिए इसको यहाँ पर पक्का धागा तब करिएगा एक बार आपने पैर में डालके और फिर आप इस धागे को यहाँ पर पक्का कर दीजिए तो मैं इसको सील के आपको complete करके आपको दिखाऊंगे देखिए friends complete होने के बाद इस तरह से इसकी लुक आई है यह देखिए बहुत ही सुन्दर डिजाइन है friends और बहुत ही आसान है इसको बनाना और पैनने में बहुत ही comfortable है यह देखिए इसका पैर का निचे का हिस्सा है कहीं इस पे कोई जोइंट नहीं है बस हमने इसकी पिछे क यह इसकी सिलाई की है और देखिए friends बहुत ही आसान है इसको बनाना आप एक बार इसको जरूर ट्राइ करना और आपको यह डिजाइन कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना और friends अगर यह सोक्स आपको पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक कीजिए वीडियो को कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में नए डिजाइन के साथ थैंक यू